नमस्कार आपका स्वागत देदार नामा टीवी पे मैं कुनम आपके साथ राश्टी सुरक्षा सलाहकार अजेट धोबाल ने शनीवारों कहा कि नेताजी सिभास चंद्र बोस अगर आजाती के वक्त जिवित होते तो भारत का विभाचन नहीं हुआ होता नोबाल दिल्ली में नेताजी सुबाचन बोस किसमती वेक्षान में बोल रहे थे उन्होंने कहा कि नेताजी की तरह जीनिस बहुत कम हुए हैं नोबाल ने कहा कि नेताजी ने अपने जीवन के विबिन पड़ाओ पर दुसाज दिखाया और गांधी को चुनोती देने का दुसाज किया नोबाल ने कहा लेकिन गांधी अपने राजडितिक जीवन के शीश पर थे फिर उन्होंने इस्तिफाद दे दिया और जब कॉंगस से बाहर आये तो उन्होंने ने सीरे से अपना संगश्च शुरू किया केवल वही थे जिन में महात्मा गांधी को चुनोती देने का दुसाज था नुबाल ने कहा मैं अच्छा हैं बुरा नहीं कह रहा हूँ लेकिन बारती इतिहास और विश्व इतिहास में बहुत कम ऐसे लोग है जिन में धारा के खिलाफ चलने का दुसाज था और बिटिस समराज की धारा आसान ने खिलाफ जाना आसान नहीं था उनके दिमाग में विचार आया कि मैं अंग्रेजों से लडूंगा मैं अजादी की भीक नहीं मागूंगा यह मेरा अधिकार है और मुझे इसे प्राप्त करना होगा उन्होंने कहा कि निता जी इसमें अकेले थे जापान के अलावा किसी देश ने उनका समर्थन नहीं किया था उनका नेतरत एक अलग शैली का था डोबाल निता जी को याद करते वे कहा कि बोस ने जोड दिया था कि भारत एक वास्तविक्ता थी भारतिक वास्तविक्ता है और भारतिक वास्तविक्ता होगी